गुड मॉर्निंग दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी Belly Fat और chest exercises after C section. So इससे पहले भी मैंने बहुत से एक्सरसाइजेस वीडियोस शेयर कर दी है, डे वन डे टू अलग अलग बॉडी के पार्ट्स के हिसाब से। सो, इस वीडियो में हम स्टमक के लिए एक्सरसाइज करेंगे, बट मेक श्योर कि आपको एटलीस्ट 3 महीने हो चुके हैं आपके C section को, उसके बाद ही आप ये Belly Fat वाली एक्सरसाइजेस करेंगे। Still they are very light और बिल्कुल भी प्रेशर नहीं पड़ेगा इनसे आपके टाकों पे या स्टिचेस पे बिल्कुल भी प्रेशर नहीं पड़ेगा वो एक्सरसाइजेस। पर फिर भी आप 3 महीने के बाद ही ये एक्सरसाइजेस कीजिएगा। और जो chest एक्सरसाइजेस मैं इसमें बताने वाली हूँ वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि delivery के बाद हमारी जो हार्मोनल चेंजेस हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। सो ब्रेस्ट में काफ़ी सैगिंग वगैरह ये सब होती है, इसलिए chest एक्सरसाइजेस बहुत ज़रूरी है, वो तो करनी ही है। सो belly एक्सरसाइज आपको 3 महीने पूरे होने के बाद ही शुरू करने हैं और शुरुआत में आपको ये हल्के फुल्के एक्सरसाइज ही करने हैं। हैवी एक्सरसाइजेस मैंने पहले भी बताया है अपने एक वीडियो में, जिसमें मैंने डाइट एंड एक्सरसाइज के बारे में बात की है, उसमें मैंने पहले ही बताया कि आपको 6 महीने बाद ही हैवी एक्सरसाइजेस करने हैं। एंड uh, सबसे इम्पोर्टेंट बात, आप अपनी जो क्लॉथिंग है उसका ध्यान रखें। uh, सबसे इम्पोर्टेंट बात आपको ध्यान रखनी है, आपको स्पोर्ट्स वियर ज़रूर पहनना है, uh, क्योंकि हमारे बॉडी में बहुत से चेंजेस होते हैं और हमें उन्हें शेप अप करना है, इसलिए आपको sports bra and etcetera so आपको वो चीज़ अच्छे से कैरी करनी है, वो ज़रूरी है। स्पोर्ट्स शूज़, अगर आप वॉक पे जा रहे हैं तो विदाउट शूज़ आप मत जाइए। घर पे कर रहे हैं तो आप योगा मैट या नॉर्मल सी चटाई में कर सकते हैं, आपको स्पोर्ट्स शूज़ की ज़रूरत नहीं है। बट अगर आप वॉक कर रहे हैं देन आप स्पोर्ट्स शूज़ ज़रूर पहनिए। सो, चलिए आज के इस वीडियो में बेली एंड chest एक्सरसाइजेस हम शुरू करते हैं।
ओके, सो मेरे पास इस वक्त योगा मैट नहीं है, मैं लॉकडाउन में फंसी हुई हूँ, सो मैं नॉर्मल सी चटाई में कर रही हूँ। फर्स्ट एक्सरसाइज आपको इस तरह से करनी है, अपोजिट डायरेक्शन का पैर आपको मूव करना है। आ, हम मूव कर रहे हैं राइट से लेफ्ट। सो ये आपको करना है 5 टाइम या 10 टाइम्स ईच साइड पे। अगर आप 5 टाइम कर पा रहे हैं एक बार में तो 5 टाइम ही कीजिए, देन थोड़ी देर रुक कर आप फिर से 5 टाइम्स कर सकते हैं। देन दूसरी साइड पे हम सेम एक्सरसाइजेस करेंगे। अपना मैटरनिटी बेल्ट आप पहन कर रखिए, उसके बिना आपको कोई भी एक्सरसाइजेस नहीं करनी है। एंड किसी भी एक्सरसाइजेस में आपको झटके नहीं देने हैं, बिल्कुल आराम से स्मूथली करने हैं। नेक्स्ट एक्सरसाइज में इस तरह आपको बिल्कुल कमर के सीध में, आपको कमर के सीधे पैरेलल आपको अपने पंजों को इस तरह से रखना है, हाथों को, और पैरों को उठाकर हाथों को टच करने की कोशिश करनी है। अगेन आपको झटके से नहीं टच करना है, आराम से पैरों को ऊपर लेकर जाना है एंड टच करना है। ये एक्सरसाइज आपको नॉर्मल इसी तरह हल्के हल्के ही करने हैं, जंप नहीं करना है। जंप एक्सरसाइजेस थोड़ी हैवी या कार्डियो में आ जाते हैं, बट वो हम छः सात महीने बाद कर सकते हैं, पर अभी हम light एक्सरसाइजेस ही कर रहे हैं। तो ये भी आप टेन टाइम्स ईच कर लीजिए, हर दोनों पैर में टेन टेन टाइम्स आपका हो जाएगा। नेक्स्ट एक्सरसाइज ये है चेस्ट के लिए। सो हम पहले स्टैंडिंग वाले कर रहे हैं, उसके बाद फ्लोर पे करेंगे। सो अभी स्टैंडिंग वाले दोनों चेस्ट एंड टमी के लिए मैं एक्सरसाइजेस कर रही हूँ। सो इसमें आपको हल्का सा बेंड करना है अपने घुटनों को और इस तरह अपने हाथों को पीछे की तरफ पुश करना है। ज़ोर से झटका नहीं देना है, पीछे की तरफ आप फोर्स लगाकर पुश करना है। मेक श्योर आप कंफर्टेबली पुश कीजिए, आपके पेट पे बिल्कुल भी प्रेशर नहीं पड़ना चाहिए। तो ये भी आप टेन टेन टाइम्स कर सकते हैं आराम से, इसमें कोई थकान नहीं है। नेक्स्ट इस एक्सरसाइज में आपको इस तरह क्रॉस करना है अपने आर्म्स को और नीचे से ऊपर और ऊपर से नीचे आपको मूव करना है। कंटिन्यूसली आपको मूव करना है, कोई नंबर नहीं है कि तीन से चार बार में ऊपर जाना है या तीन से चार बार में नीचे आना है। आपको जैसे कंफर्टेबल लगता है वैसे, बट आप क्रॉस करते हुए ही ऊपर लेकर जाइए एंड क्रॉस करते हुए नीचे लेकर आइए। इससे भी चेस्ट का जो है थोड़ा सा शेप अप हो जाता है, सैगिंग नहीं होती है इससे। एंड जब आपके आर्म्स में पेन होने लगे तब आप रुक जाइए, बिल्कुल आपको ज़बरदस्ती ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है शुरुआत में। अब हम फ्लोर एक्सरसाइजेस करेंगे। सो इस पे आपको ज़मीन पे लेट जाना है एंड इस तरह से अपने टोज से, अंगूठे से ज़मीन को टच करना है और ये भी आपको धीरे-धीरे ही करना है, बहुत स्मूथली करना है। ये बिल्कुल कोर पे, आपके सेंटर टमी पे ये इफ़ेक्ट करता है, आपको खुद बर्निंग फैट महसूस होगा। नेक्स्ट हम क्रंचेस करेंगे जो कि अपर एप्स के लिए होता है। कंधे भी ऊपर उठाने हैं हमें। इसमें मेनली हमारा मिस्टेक हो जाता है कि हम सिर्फ गर्दन ऊंची करते हैं और इससे फिर रीढ़ की हड्डी में पेन होने लगता है गर्दन के पास खास करके। बट क्रंचेस में आपको कंधे भी ऊपर उठाने होते हैं, इसको भी आपको धीरे-धीरे ही करना है, झटके से ऊपर नहीं उठना है, धीरे-धीरे ऊपर उठिए, धीरे-धीरे नीचे जाइए। मुझे क्रंचेस करने की आदत है सो मैं इतने स्पीड में कर ले रही हूँ। अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो आप धीरे-धीरे कीजिए and first time ten times ही कीजिए। नेक्स्ट एक्सरसाइज में हम हाथों को हिप्स के नीचे दबा लेते हैं और उसके बाद इस तरह से आपको पैरों को वेव करना है। इसमें भी आपको बिल्कुल सेंटर कोर पे फील होगा, जो स्ट्रेच है, जो फोर्स है वो आपको सेंटर पे फील होगा। एंड थोड़ी देर रुक कर आप दोबारा से कर सकते हैं क्योंकि ये एक्सरसाइज में बहुत ज़्यादा बर्निंग फील होती है, सेंटर टमी पे पेन फील होता है।
नेक्स्ट एक्सरसाइज अगेन चेस्ट के लिए है, तो इसमें आप इस तरह से टाइट मुट्ठी बांध लीजिए और उसके बाद अपने हाथों को इस तरह आपको मूव करना है। इमेजिन कि हम कोई टाइट सा रबर बैंड जो है उसे स्ट्रेच कर रहे हैं, इस तरह आपको फील करते हुए फोर्स लगाना है। तो ये एक्सरसाइज मेनली जब हम जिम में करते हैं तो हमारे हाथों में इंस्ट्रूमेंट होता है और उसमें फोर्स होता है, उसमें वेट होता है, पर अभी कोई भी वेट लिफ्टिंग नहीं करनी है। नेक्स्ट एक्सरसाइज में इस तरह आपको सिंपली घुटनों के बल खड़े हो जाना है और अपने हाथों को मूव करना है। ये भी आपके चेस्ट को सैगिंग से बचाता है। आप 2 से 3 बार आप ये कर सकते हैं। इस एक्सरसाइज में इस तरह आपके, आपको हाथों को बांध लेना है और ऊपर लेकर जाना है, नीचे लेकर आना है। अगर आपके हाथ सर से ऊपर जा सकते हैं तब तो बहुत अच्छी बात है, बट अगर हाथ मोटे हो गए हैं तो ऊपर नहीं जाएंगे, जैसे कि मेरे नहीं जा रहे हैं। तो धीरे धीरे ही सारे फैट कम होंगे। अभी मुझे रिसेंटली 3 महीने ही कंप्लीट हुए हैं, सो टाइम तो लगेगा ही फैट बर्निंग में। नेक्स्ट है चेस्ट बर्न के लिए सबसे इफ़ेक्टिव एक्सरसाइज, वो है वॉल पुशअप। इससे काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है। अगर आप कोई और एक्सरसाइज नहीं करना चाहते तो इसी एक्सरसाइज को आप 3 रेप्स में कर सकते हैं एवरी डे और आपको, अ, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा चेस्ट फैट बर्न करने में। तो ये आप 10 टाइम्स फर्स्ट कर लीजिए। अगर 10 टाइम्स नहीं हो पा रहा है फर्स्ट डे में लगातार तो आप 5 टाइम्स कर लीजिए, उसके बाद 10-15 सेकेंड का ब्रेक लेकर फिर से 5 टाइम्स कर लीजिए, पर एक दिन में आप 10 टाइम्स ज़रूर कीजिए। सो ये था मेरा आज का video. Thank you so much guys, thank you so much for watching.